नीन ना आना धीरे धीरे युवाओं की एक आम समस्या बनती जा रही है। का अभ्यास आपकी नीन की समस्या को दूर कर सकता है। चलिए जान लेते हैं ऐसे कौन से हैं वो योगासन जो आप आसानी से घर्पी कर सकते हैं। बड़ा फायदेमन योगासन है। चलिए जानते हैं इसको कैसे करना है। अब शरीर को उपर की तरफ जितना उठा सकते हैं उठाते जाएं। अपने दोनों हाथों को दोनों दिशा में जमीन पर ही फलाई रखें। कुछ सेकिंड तक इसी पोजिशन में रुकें और फिर पहले वाले पोज में आ जाएं। अगला है हलासन याने की दपलॉपोस। हलासन भी एक बहुत ही आसान सा और फाइदेबन आसन है जो नींद लाने में कारकर है। इस आसन को केवल 5-7 मिनट कर लें तो अच्छी और गहरी नींद आ सकती है। इसके अभ्याद से आपके शरीर की नर्व्स रिलाक्स होती हैं और मस्तिश्क में खून का परभाव बढ़ता है। जानते हैं इसे कैसे करना है। सबसे पहले चिटाई बचा कर जमीन में बिलकुल सीधा सीधा लेट जाएं। अब अपने दोनों पैरों को ऊपर उठाते हुए सिर्की तरफ लाएं और जमीन को चूने की कोशिश करें। अपने हाथों को दोनों तरफ रख कर सपोर्ट करते रहें। अन्यता आप केर सकते हैं। इसी पुजिशन में रहते हुए दो बार गहरी सांस लें, वो भी धीरे-धीरे, इसके बाद वापस अपनी पहली वाली पुजिशन में आ जाएं। अब इसी आसन को 5-7 मिनर तक दोहराएं। अगला है शवासन, यानि की the corpse pose। शवासन एक ऐसा आसन है जो पूरे शरीर की तंत्रिकाओं को रिलाक्स करता है, इसके अभ्यास से सभी अंगों को अराम मिलता है और मश्तिश्क का तनाव और चिंता भी कम होती है, जिससे व्यक्ति को अच्छी नीन आती है। शवासन में व्यक्ति का शरीर, शव की भांदी, स्तिर और शान्त रहता है, इसलिए इसे शवासन कहा जाता है, चलिए जानते हैं इसको अब कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले चटाई बचाकर जमीन पर पीट के बल लेट चाहिए, अपने हातों को दोनों दिशाओं में फिला दीजिए और पैरों को भी सामने की तरफ थोड़ी दूरी रखते हुए फिला दीजिए, अब अपने पूरे शरीर को धीला छोड़ दीजिए और बिलकुल शा पारी रखिये और फिर शांती के साथ उठकर सोने चले जाएए, आपको बहुत अच्छी नीन आएगी और जित भी शांत रहेगा, तो आप भी इन तीनों आसनों को करके हमें अपने अनुबब ज़रूर शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए औ बेल आइकन दबागर नोटिफिकेशन दस पाईए, ताकि हमारे चैनल से कोई भी वीडियो आपसे मिस नहों